हेलो दोस्तों, मैं आशीष स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel physical education material point में। सो गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको Sports training की Introduction क्लास है, जिसके अंदर हम आपको Sports training की Definition, उसके ऑब्जेक्ट्स, Aims व principal के बारे में बताएंगे गाइस। तो गाइस काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो को स्किप ना करें। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। गाइस जैसे कि आप जानते हैं, Sports training खेल प्रशिक्षण इसको हम बोलते हैं, जिसके की Definition गाइस, Sports training खेल प्रशिक्षण खिलाड़ी को खेल कौशलों में निपुण कराने का प्रयास करता है। यानी कि खिलाड़ियों को खेल कौशल यानी गेम्स स्किल जो होती है उनमें उनको एक्सपर्ट करने का प्रयास करता है, यानी उनको खेल स्किल अच्छे से है या उसका प्रयास करता है, जिसमें खेल प्रशिक्षण यानी कि Sports training शारीरिक यानी फिजिकल व मानसिक यानी कि मेंटली रूप से हमारी आदतों में सुधार लाता है, यानी यह हमारी हैबिटों में भी चेंजमेंट लाता है, ताकि हमारी जो हैबिट है वो इस गेम की स्किलों के मुताबिक हो, जिसमें फलस्वरूप सभी खिलाड़ियों के परफॉर्मेंस में बढ़ोतरी होती है। ऐसे अगर हम फिजिकली और मेंटली रूप से अपनी आदतों को सुधार कर हम उस गेम की स्किलों के मुताबिक अपनी आदतों को बनाएंगे तो गाइस खिलाड़ियों के परफॉर्मेंस में ऐसे बढ़ोतरी होगी। अब बात करते हैं गाइस, खेल प्रशिक्षण निम्न स्तर से शुरू होकर खिलाड़ी को उच्च स्तर तक का प्रदर्शन प्राप्त कराता है। यानी जो भी ये Sports training होती है बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट होती है और बेसिक से फिर ये बढ़ बढ़ के काफ़ी अच्छे लेवल तक आपको इम्प्रूव करा देती है। यानी कि यह हमेशा स्टार्टिंग क्या होगी, निम्न स्तर से होगी और खिलाड़ी को उच्च स्तर तक का प्रदर्शन प्राप्त कराए, यानी स्टार्ट होगी। जैसे कि हम किसी भी नॉर्मल गेम स्टार्ट करते हैं, पहले धीरे धीरे चैम्पियनशिप छोटी होगी, पहले स्टेट होगी, फिर आप नेशनल होगी, तो धीरे धीरे वो चैम्पियनशिप बढ़ती है, तो उसी तरह हमारा स्तर भी बढ़ता रहता है। तो वैसे हमारे स्तर को ही उस हिसाब से बढ़ाती है। यह मूल रूप से हमारी क्षमता में सुधार लाती है। गाइस जब हम किसी भी गेम को शुरू करते हैं तो हमारी क्षमता कम रहेगी और धीरे धीरे वह Sports training हमारी क्षमता को उस खेल के मुताबिक ही उसमें बढ़ोतरी करेगी। वो इसमें क्या है, खेल प्रशिक्षण की कोई सीमित अवधि नहीं होती, यह कुछ हफ्ते, कुछ महीने व सालों की हो सकती है। क्योंकि गाइस Sports training क्या होती है, उसका कोई सीमित अवधि नहीं है। अगर जितने ही ज़्यादा हम Sports training करेंगे कि टाइमिंग ज़्यादा रहेगी, उतना ही हमारे गेम में ये इम्प्रूवमेंट लाएगी। और खेल प्रशिक्षण शैक्षणिक व वैज्ञानिक सिद्धांतों के अनुसार ही खिलाड़ी को खेल कौशलों में निपुण बनाती है। यानी कि हमें थोड़ा सा एजुकेशनल यानी कि हमें उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए, साथ ही साथ कुछ वैज्ञानिक सिद्धांत होते हैं, यानी कि कुछ साइंटिफिकल रूल्स होते हैं, साइंटिफिकल थ्योरी होती है, जिसको अगर हम फॉलो करते हैं तो हमारे गेम में इम्प्रूवमेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो ये उस पर भी डिपेंड करती है।
और गाइस खेल प्रशिक्षण के फलस्वरूप हम खेल के दौरान होने वाली इंजरी से भी अपना बचाव कर सकते हैं, यानी कि हम Sports training को के अगर फंडामेंटल्स जानते हैं और हम उसके बारे में जानते हैं तो गाइस उस गेम्स को खेलने के दौरान होने वाली इंजरी से भी हम अपना बचाव कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता होगा कि किस मूवमेंट को यानी किस स्किल को हमें किस तरह से करना है, क्योंकि Sports training का काम यही है, आपकी स्किल में सुधार लाना, आपके गेम को इम्प्रूव कराना, आपके परफॉर्मेंस में सुधार लाना। तो उसी तरीके से अगर आप उन सब के बारे में अच्छे से जानते होंगे तो इंजरी होने का भी खतरा उतना ही कम होगा, क्योंकि आप उन सब के बारे में अच्छे से जानते हैं। अब बात करते हैं गाइस इसके Aims की। गाइस Aims इसका क्या है? फिजिकल फिटनेस यानी कि शारीरिक स्वास्थ्य। दूसरा गाइस टेक्निकल स्किल, यानी कि उस गेम की कुछ जो टेक्निकल स्किल होगी उसमें भी आपकी इम्प्रूवमेंट लाने की कोशिश करेगा। मेंटल डेवलपमेंट यानी कि मानसिक रूप से आपके विकास करेगा, क्योंकि गाइस किसी भी खेल को हम फिजिकल और मेंटली दोनों रूप से ही खेल सकते हैं। अगर हम मेंटली रूप से अनफिट होंगे और फिजिकल रूप से हम काफ़ी फिट है तो हम उस गेम में सर्वाइव नहीं कर सकते, क्योंकि गाइस किसी भी गेम को खेलते हुए हमें एक मेंटली एक रणनीति बनानी होती है और फिजिकल वर्क, इन दोनों का कोऑर्डिनेशन इक्वल होना चाहिए। मेंटली भी हमें फिट होना चाहिए और फिजिकल भी, दोनों ही एक तरह से अगर फिट होंगे तभी हम उस गेम में काफ़ी इंप्रूवमेंट लाएंगे और हम एक अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। Technical efficiency, guys technical efficiency में क्या हो गया, हमें उसके नियम कानून सब चीज़ का बेसिक पता ही होना चाहिए उस गेम के बारे में, हमें ऑल ओवर इन्फॉर्मेशन होनी ज़रूरी है। अगर हमें इन्फॉर्मेशन होगी तो हम उस गेम में फाउल से बचेंगे, साथ ही साथ हम अपना इम्प्रूव करेंगे गेम को और हमारा वही परफॉर्मेंस उतना ही अच्छा होगा अगर हमें उसके के रूल्स एंड रेगुलेशन पता होंगे। फिर गाइस है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, गाइस व्यक्तित्व में सुधार। गाइस अगर हमारा पर्सनैलिटी यानी अच्छी है, हमारा व्यक्तित्व अच्छा है, जो कोच हमसे बड़े या सीनियर हमें जो चीज़ सिखा रहे हैं हम उस चीज़ को को फॉलो कर रहे हैं, यानी कि हम अपने कोच का आदर कर रहे हैं। और क्योंकि गाइस किसी भी गेम में आप निपुण नहीं हो सकते, आपको छोटी छोटी जगह सीखने को मिलता है, आप अपने सीनियर से भी सीखते हैं और आप अपने जूनियर से भी बहुत कुछ सीखते हैं। तो गाइस हमारे अंदर क्या होना चाहिए, हमारी पर्सनैलिटी ऐसी होनी चाहिए कि हम में किसी तरह का कोई घमंड ना हो कि हमें बहुत कुछ आ गया है गेम, या ओवर ओवर कॉन्फिडेंस बिल्कुल नहीं होना है। हमें अपनी पर्सनैलिटी ऐसी रखनी है कि हम छोटी छोटी गलतियों से सीखें या कोच हमें जो बता रहे हैं हम उस चीज़ को फॉलो करें, वो ज़रूरी है गाइस किसी भी गेम के इम्प्रूवमेंट। अब बात बाईस बात करते हैं हम ऑब्जेक्ट के, यानी उद्देश्य क्या होते हैं इसके। तो गाइस नॉर्मली इसके उद्देश्य होते हैं पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, यानी हमारी पर्सनैलिटी को डेवलप करना, हमारा व्यक्तित्व है उसे अच्छे लेवल का बनाना। मेंटली डेवलपमेंट यानी हमारे मानसिक रूप से हमें सक्षम बनाना किसी भी गेम के लिए।
Development of physical education guys, शारीरिक क्षमता का विकास। <clears throat> इसमें Physical Education है गाइस। तो गाइस अगर हमें शारीरिक शिक्षा के बारे में मूल रूप से पता होगा कि शारीरिक शिक्षा क्या होती है, तो हम उसी हिसाब से अपने गेम को इम्प्रूव कर सकते हैं। फिर गाइस डेवलपमेंट ऑफ स्किल यानी कौशल का विकास। गाइस किसी भी गेम का अलग अलग स्किल होती है, अगर हमें उन स्किल के बारे में अच्छे से पता होगा और हमें उनकी अच्छे से प्रैक्टिस होगी तो हम गेम में अपने परफॉर्मेंस अच्छा देंगे। डेवलपमेंट ऑफ टैक्टिकल यानी निपुणता का विकास। अगर हम किसी स्किल को कर रहे हैं तो हमारी स्किल एकदम परफेक्ट होनी चाहिए, यानी वो हमारा जो मूवमेंट हो बॉडी का, या हम जो भी एक मूवमेंट कर रहे हैं बॉडी की, वो बिल्कुल एकदम निपुण होने चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट होनी चाहिए, उसमें कोई फाउल ना हो, किसी तरह का कोई रिएक्शन ना हो, ना इंजरी हो। तो गाइस वही है, हमें उस गेम की उस स्किल में बिल्कुल निपुण होना चाहिए। गाइस डेवलपमेंट ऑफ एबिलिटी यानी योग्यता का विकास। गाइस अब योग्यता कब होगी, हम मेंटली और फिजिकली फिट होंगे, स्किल भी हमें अच्छे से आएगी और टैक्टिकल यानी निपुणता का विकास भी होगा, तो हमारे में क्या होता है, योग्यता होगी, उस गेम को खेलने के हम योग्य होंगे, यानी कि हम अच्छा परफॉर्मेंस देने के योग्य है या नहीं, ये गाइस वो होता है। डेवलपमेंट ऑफ टेक्निक यानी कौशलता का विकास। गाइस हमारी टेक्निक क्या होगी, सभी अब नॉर्मल सी बात है, सभी एक स्किल को कर रहे हैं, लेकिन सभी के स्किल को करने का जो अलग अलग होगा कौशल, वो अलग अलग होंगे। सभी का जो थोड़ा सा टाइमिंग अलग होगी, सेम टाइम में कोई नहीं कर रहा होगा इस स्किल को, किसी की टाइमिंग ज़्यादा होगी, कोई जंप ज़्यादा करेगा, नॉर्मल सी बात है, मूवमेंट जो होगा वो बिल्कुल सबका सेम नहीं होगा। तो गाइस वही अपनी उस टेक्निक को बिल्कुल इम्प्रूव करना है हमें, कि हमारी वो टेक्निक बिल्कुल एक्यूरेट हो, साथ ही साथ उसमें हमें डेवलप लाना ज़रूरी है। अब गाइस हम बात करते हैं इसके प्रिंसिपल्स की। प्रिंसिपल्स क्या है गाइस इसके Sports training के, वो है गाइस कंटिन्यूअली कंटिन्यूटी। गाइस किसी भी अगर हम स्टार्ट कर रहे हैं, किसी भी चीज़ के गेम की प्रैक्टिस कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, अगर हम उसको कंटिन्यूस करेंगे, लगातार करते रहेंगे, तो ही हम कुछ सीख पाएंगे। अगर कोई लेसन हम स्टार्ट कर रहे हैं या कोचिंग ले रहे हैं या कोई भी स्टडी कर रहे हैं, तो हमें वो स्टेप बाय स्टेप करना चाहिए, उसमें एक रेगुलरिटी बहुत ज़रूरी है। अगर हम रेगुलरिटी लाते हैं तो हमारा जो इम्प्रूव होगा, हमारा परफॉर्मेंस होगा, वो अच्छे लेवल का होगा। गाइस ओवरलोड, गाइस क्या होगा, हम जब किसी भी गेम को हम स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, फिर धीरे धीरे क्या होगा, उसमें थोड़ा सा लोड बढ़ाएंगे। यानी कि नॉर्मल सी बात है, अगर हम कहीं जिम में जाते हैं तो शुरू में हम दो किलो के डंबल उठा रहे हैं, फिर हम तीन किलो के उठाएंगे, तो क्या होगा गाइस कि उस लोड को हम बढ़ा रहे हैं। उसी तरह हमारी जो ट्रेनिंग है उसमें भी हमें लोड को बढ़ाते रहना चाहिए, उससे ही क्या होगा, हमारी स्किल में इंप्रूवमेंट होगा, उससे ही हमारी परफॉर्मेंस बढ़ेगी। तो हम गाइस क्या है कि धीरे धीरे हमें अपने ओवरलोड लेना चाहिए, हमें लोड बढ़ाना चाहिए। अब बात करते हैं इंडिविजुअली डिफरेंट। गाइस आपको पता है सभी देखिए गेम सभी खेलते हैं, लेकिन क्या होता है सभी के सभी की स्किल इंडिविजुअली डिफरेंस सब में होता है। अब जैसे कि किसी की हाइट कम होगी, किसी की हाइट ज़्यादा होगी, किसी में स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी, किसी में फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होगी, किसी की स्किल अच्छे से होगी, किसी स्किल में थोड़ा बहुत अंतर होगा। तो गाइस ये सब सभी सेम नहीं खेल सकते, सभी सचिन तेंदुलकर नहीं बने, खेलते तो सभी है गेम। तो उसी तरह गाइस सभी का क्या होगा, सभी की अपना गेम अलग होगा कि किसी में, तो उसी को हम उसी के हिसाब से हम उसको प्रैक्टिस कराएंगे कि अगर किसी में स्ट्रेंथ ज़्यादा है और फ्लेक्सिबिलिटी कम है तो हम उसको थोड़ा सा कोशिश करेंगे कि वो उस स्किल को किस तरह से करें। तो सभी को हमें उस तरीके से नहीं, जिसका जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है हमें उसे स्ट्रॉन्ग कराना है, जिसका जो लो पॉइंट है हमें उसे थोड़ा सा इम्प्रूव कराना है। तो गाइस ये भी ज़रूरी है कि हम किसको लो कर रहे हैं। अगर हमारे कोई स्किल कर रहे हैं, माना हम पांच स्किल में से चार स्किल हमारी स्ट्रॉन्ग है और कोई स्किल हमारी वीक है, तो हमें उस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। उसी तरह है सभी की सभी को हमें उसी तरीके से देखना चाहिए, सभी की स्किल में हमें उसी तरह से इम्प्रूवमेंट करना चाहिए क्योंकि सभी में अंतर है। अब बात करते हैं प्रोग्रेशन। तो गाइस जब हम धीरे धीरे किसी चीज़ को प्रैक्टिस करते हैं तो हमें उसमें क्या होता है, प्रोग्रेस होता है, हमें उसमें थोड़ा सुधार आता है। तो हमें अपनी गलतियों से ही सुधारने का मौका मिलता है, तो हमें अपनी गलती को सुधारना चाहिए। जहाँ हमें लग रहा है कि हम गलती कर रहे हैं तो उसमें सुधारने की हमारी वैरायटी होनी चाहिए। अब बात करते हैं गाइस वैरायटी की। तो गाइस वैरायटी क्या है, आज हमने प्रैक्टिस करी फिर कल हम करेंगे। अगर हम सेम प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए, हमें अपनी प्रैक्टिस में हमें अपनी स्किल में वैरायटी लानी चाहिए। गाइस कोई भी कोच है वो आपको का शेड्यूल जो बनाता है उसमें वैरायटी चेंज करते रहते हैं। पहले आपको किसी स्किल पर प्रैक्टिस कराई, फिर दूसरे स्किल पे। अगर आपकी वैरायटी चेंज होगी तो आपको मतलब मज़ा भी आएगा उस चीज़ की प्रैक्टिस करने में और आपको बोरियत भी नहीं लगेगी और आपका गेम भी काफ़ी अच्छे लेवल तक का पहुंचेगा। हमें वैरायटी में उसी तरह से चेंजमेंट लाना चाहिए। प्रैक्टिस में अलग अलग प्रैक्टिस करेंगे, अलग अलग वे से करेंगे प्रैक्टिस, तो हमें उसमें इंटरेस्ट ज़्यादा आएगा और इसमें हमारा इम्प्रूवमेंट भी ज़्यादा होगा। गाइस सबसे ज़रूरी है warm up and cooling down, यानी कि गरमाना और समन, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं। हमें किसी भी प्रैक्टिस करने से पहले जो नॉर्मल हम वार्म अप करते हैं वो ज़रूरी है। हमें वार्म अप अच्छे से अच्छा करना चाहिए क्योंकि वार्म अप से क्या होगा, बॉडी हीट होती है जिससे इंजरी वगैरह और हम के खतरे भी कम होते हैं और साथ ही साथ हमारी बॉडी स्टेबल हो जाती है प्रैक्टिस करने के लिए किसी भी गेम की। और उसी तरह से जब हम कुछ भी प्रैक्टिस करते हैं और हम थक जाते हैं तो क्या कूलिंग डाउन भी बहुत ज़रूरी है। उससे क्या होगा, हमारी बॉडी रिलैक्सेशन की पोजीशन में आती है। हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, हमारी बॉडी थक रही है बिल्कुल, हमारी जो हार्ट बीट है यानी हमारा जो सांस लेने सांस ले रहे हैं बहुत जल्द तेज़ तेज़ ले रहे हैं, तो क्या उसमें क्या कूलिंग डाउन में क्या होगा, हमारी बॉडी का जो नॉर्मल पोजीशन में आएगी। अगर हम अचानक ही रुक जाएंगे तो कभी कभी आप देखते हैं कि आपको चक्कर से आने लगते हैं, आप बेहोश होने लगते हैं। तो गाइस कूलिंग डाउन भी बहुत ज़रूरी है। तो गाइस आज की इस वीडियो में हमने Sports training के Aims की, इम्पोर्टेंस की, ऑब्जेक्ट और principal की बात की है गाइस। और इसके नोट्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो गाइस, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।